नमस्कार, India Speaksdaily में आपका स्वागत है। congress राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव में नामांकन की तैयारियां चल रही हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत 28 सितंबर को नामांकन कर सकते हैं। उनके प्रदेश अध्यक्ष पद के लिए दावेदारी पेश करने की घोषणा के बाद राजस्थान में नए मुख्यमंत्री को लेकर चर्चा हो रही है। congress पार्टी में जयपुर से लेकर दिल्ली तक सियासी सरगर्मी बढ़ गई है। वहीं अब अशोक गहलोत और sachin pilot गुट के विधायकों ने एक दूसरे के समर्थन में बयानबाजी शुरू कर दी है। राजेंद्र सिंह गुड्डा ने sachin pilot को मुख्यमंत्री के लिए सबसे बेहतर चेहरा बताया। उन्होंने कहा, अशोक गहलोत का congress अध्यक्ष बनना लगभग तय हो गया है। उनके बाद सीएम पद के लिए congress में पायलट से बेहतर कोई चेहरा नहीं हो सकता। पायलट युवा नेता हैं, वह अपने अंदाज में राजनीति करते हैं। मुझे लगता है कि, कि वह नवरात्रि में सीएम बन जाएंगे। मंत्री गुड्डा ने कहा, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री पर अब आलाकमान को फैसला करना है। जो भी होगा उसे सभी कांग्रेसी और हम बसपा से आए छह विधायकों के साथ पार्टी को समर्थन देने वाले सहयोगी उसके साथ रहेंगे। इस बार congress सरकार ने अच्छा काम किया है। चुनाव में sachin pilot के चेहरे का भी फर्क पड़ेगा। 2023 में शानदार तरीके से congress की सरकार रिपीट करेंगे। इधर स्वास्थ्य मंत्री परसादी लाल मीणा ने सीएम अशोक गहलोत के समर्थन में दावा किया। उन्होंने कहा कि मैं गहलोत के साथ हूं, उसके साथ तीन बार मंत्री रह चुका हूं। हम पार्टी आलाकमान के फैसले के साथ खड़े हैं। आला कमान जो फैसला करेगा वह सभी को मान्य होगा। इससे पहले sachin pilot गुट के विधायक वेद प्रकाश सोलंकी ने एक ट्वीट किया था। उन्होंने कहा कि सभी साथियों से निवेदन है कि धैर्य और संयम बनाएं, सच्चाई की जीत होगी और हमारे नेता sachin pilot को उनकी मेहनत का फल जरूर मिलेगा। हमें आला कमान पर भरोसा है, इसलिए कोई भी साथी सोशल मीडिया पर कुछ भी अनावश्यक पोस्ट और कमेंट ना करे। अशोक गहलोत के मौजूदा रुख को देखते हुए कहा जा रहा है कि राजस्थान कैबिनेट में भी फेरबदल हो सकता है। गहलोत पार्टी अध्यक्ष बने तो उन्हें सीएम पद छोड़ना होगा। राहुल गुरुवार को साफ कर चुके हैं कि एक व्यक्ति एक पद का नियम सख्ती से लागू किया जाएगा। ऐसे में चर्चाएं ऐसी हैं कि sachin pilot को राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, यानी अगला चुनाव पायलट के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। वहीं गहलोत कोशिश में होंगे कि उसके विश्वस्त और विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठाया जाए। अभी तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।